Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज से मैं आप लोगों के लिए एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं और इस सीरीज़ का नाम होगा उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान। इस सीरीज़ के अंदर मैं आप लोगों को डेली दस सवाल कराया करूंगा और ये दस सवाल कौन से होंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। जैसे आप सभी को पता होगा, जितने भी उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश में होने वाली परीक्षाएं हैं उन सभी में जीके के सवाल आते हैं और वो भी कहाँ से, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से भी लगभग 10 से 15 परसेंट वेटेज होता है कि 100 में से 10 क्वेश्चन उत्तर प्रदेश से ही पूछेगा वो आपके एग्जाम में। तो उसी को ध्यान में रखते हुए हर रोज मैं आप लोगों को 10 सवाल कराया करूंगा जिनका संबंध डायरेक्टली उत्तर प्रदेश से होगा और जो पहले पेपर में पूछे जा चुके हैं, चाहे वो यूपी पीसीएस हो, आर ओ ए आर ए हो, कांस्टेबल हो, यूपीएसआई हो, यूपी जेल वार्डर, फायरमैन, कोई भी एग्जाम हो जो उत्तर प्रदेश में हुआ है, अगर वहां पर उत्तर प्रदेश से कोई भी क्वेश्चन आया है वो मैं आप लोगों को यहां पर कवर कराऊंगा इस वीडियो के अंदर। शुरू करते हैं। हर रोज दस क्वेश्चन के आसपास आएंगे, आपका बहुत कम समय लिया करूंगा और आपको चीजें कवर कराऊंगा। लेकिन यहां पर ये जो क्वेश्चंस मैं कवर कराने वाला हूं, इस क्वेश्चन के बाद मैं आप लोगों को पंद्रह से बीस सेकंड का समय भी दूंगा कि अगर आप इसका जवाब देना चाहे तो कमेंट करके आप इसका जवाब क्या देंगे, ताकि आपको पता लगे आप लोग कितने तैयार हैं और आप लोगों को इन सवालों में से कितने क्वेश्चन आते थे। ठीक है, तो उसका जवाब भी आप कमेंट करके देंगे। अगर आपको ये सीरीज पसंद आए कि हाँ ये आने वाले पेपर यूपीएसआई, लेखपाल, जेल वार्डर में हमारी बहुत हेल्प करेगा, तो इस वीडियो को आप लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। शुरू करते हैं। पहला सवाल है, भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? और हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? बहुत बढ़िया, जिन लोगों ने चौथा बोला है उनका सभी का सही जवाब है। तो भारत के समस्त राज्यों में अगर हम क्षेत्रफल अनुसार बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश जो है ये चौथे स्थान पर आता है। पहले स्थान पर आता है राजस्थान, दूसरे स्थान पर आता है मध्य प्रदेश जिसको हम एमपी के नाम से बोलते हैं, तीसरे पर है महाराष्ट्र और चौथे नंबर पर जो है वो आता है हमारा यूपी। तो सीरीज क्या है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। ठीक है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका जन्म आगरा में हुआ था? मीर, अमीर खुसरो, फिराक, गालिब। जवाब दें कमेंट करके, मैं वेट कर रहा हूं। आप ऑफलाइन देख रहे होंगे तो ये ना सोचे कि आपको जवाब नहीं देना, सोचो, कमेंट करो। किसका जन्म आगरा में हुआ? मीर, अमीर खुसरो, फिराक या गालिब? तो हमारा इसका जो करेक्ट आंसर होगा, उर्दू के महान शायर रह चुके हैं मिर्जा गालिब और इनका जन्म जो है सत्रह सौ सत्तानवे में, सत्रह सौ में कहां पर हुआ था? आगरा में हुआ था। और 1869 में दिल्ली में इनकी क्या हुई थी? डेथ हुई थी, ठीक है। और मुगल शासक जो थे बहादुर शाह जफर, इनको दबीर उल मुल्क और नज्म उद दौला की जो उपाधि दी थी, ये इन्हें किसने दी थी? मुगल शासक बहादुर शाह जफर ने ही मिर्जा गालिब को दबीर उल मुल्क और नजम उद दौला की उपाधि दी थी। तो जन आगरा में किसका जन्म हुआ था? गालिब का हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नगर में राजकीय ललित कला अकेडमी उत्तर प्रदेश अवस्थित है? तो मतलब उत्तर प्रदेश के किस नगर में है ललित कला अकेडमी? लखनऊ, वाराणसी, मथुरा या इलाहाबाद? जवाब दीजिएगा, क्या होगा इसका सही जवाब? राजकीय ललित कला अकेडमी उत्तर प्रदेश कहां पर है? बिल्कुल सही जवाब है, 8 फरवरी उन्नीस सौ बासठ को इसकी स्थापना की गई थी और यह है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित। तो करेक्ट आंसर होगा A, A is the correct answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? तो कौन थी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री? श्रीमती राजेंद्र कुमारी वाजपेयी, श्रीमती सुचेता कृपलानी, सुश्री मायावती या फिर श्रीमती सरोजनी नायडू। जवाब दीजिएगा, करेक्ट आंसर क्या होगा? And the correct answer is Shrimati Sucheta Kripalani, जो है ये उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री थी। कब बनी थी? उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक ये रही थी, ठीक है। और उत्तर अगर हम बात करें प्रथम मुख्यमंत्री और प्रथम राज्यपाल कौन थे? पंडित गोविंद वल्लभ पंत और श्रीमती सरोजनी नायडू। मतलब पहले उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री थे वो थे पंडित गोविंद वल्लभ पंत और पहली राज्यपाल कौन थी? वो थी श्रीमती सरोजनी नायडू। याद रखिएगा इन सारी चीजों को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? मतलब जो सही मैच नहीं है। लखीमपुर खीरी किस लिए प्रसिद्ध है? नकाशीदार का शिल्प के लिए, खुर्जा मर्तिका शिल्प के लिए, मेरठ खेलकूद के सामान के लिए और जलेसर ढलवी घंटियों के लिए। तो इनमें से बताइए कौन सा जो है सही तरीके से मैच नहीं है। और हमारा इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा लखीमपुर खीरी। लखीमपुर खीरी जो है ये नकाशीदार काष्ठ शिल्प के लिए फेमस नहीं है, ठीक है। नकाशीदार काष्ठ शिल्प के लिए जो फेमस है वो है मैनपुरी, सहारनपुर, बिजनौर, बुलंदशहर, ये कुछ है जो इसके लिए फेमस है, ठीक है। लखीमपुर खीरी नकाशीदार काष्ठ शिल्प के लिए फेमस नहीं है। खुर्जा मर्तिका शिल्प बिल्कुल सही है। मेरठ में खेलकूद का सामान बनता है, बिल्कुल सही। और जलेसर ढलवी घंटियों के लिए। नकाशीदार काष्ठ शिल्प के लिए मैं फिर बता देता हूं कौन कौन से है फेमस।
सहारनपुर, बिजनौर, बुलंदशहर और मिर्जापुर। ठीक है, और एक और चीज याद रखिएगा, सहारनपुर से अभी करंट अफेयर्स में मैंने आपको कराया था, सहारनपुर जिले में ही क्या मिला है? हाथी का जीवाश्म, बहुत बड़े हाथी का जीवाश्म जिसका नाम है स्टेगोडन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है? बटेश्वर, कन्नौज, गोवर्धन या सरधना? कहां पर किया जाता है मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन? And the correct answer is Govardhan. तो मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन जो है ये आषाढ़ महीने की पूर्णिमा जो होती है, जिसको आप गुरु पूर्णिमा के नाम से जानते हैं, उसी में, और ये किया जाता है गोवर्धन। करेक्ट आंसर होगा गोवर्धन, मथुरा, गोवर्धन मथुरा वृंदावन में होता है ये। तो करेक्ट आंसर is सी। तो जिन लोगों ने सी बोला था उनका सभी का सही जवाब है। दोस्तों आप लोग जो है मुझे टेलीग्राम पर पीडीएफ वगैरह के लिए All India Students Community को फॉलो कर सकते हैं, और हम इंस्टाग्राम पर भी हैं, इंस्टाग्राम पर भी आप All India Students Community करके फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सही मैच बताना है, किसका संबंध किससे, अलीगढ़ किसके लिए फेमस है, फिरोजाबाद किसके लिए फेमस है, मुरादाबाद किस लिए और टांडा किस लिए। हर एक पेपर में ये क्वेश्चन आते हैं, कभी-कभी अलग-अलग, इस बार यहाँ पर आपसे वैसे ही पूछा गया है। तो अगर मैं बात करता हूं अलीगढ़, जवाब आया आप लोगों का, कौन सा ऑप्शन सही है बताइए, ट्राई करो। बिल्कुल B is the correct answer. तो अलीगढ़ जो है ये तालों के लिए फेमस है। फिरोजाबाद की अगर हम बात करें, फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए, मुरादाबाद जो है ये पीतल के बर्तन के लिए फेमस है, और टांडा विद्युत करघा के उत्पाद के लिए। तो करेक्ट आंसर होगा 2431। पेपर में आएगा, जरूर आएगा, याद रखिएगा। तो अलीगढ़ तालों के लिए, फिरोजाबाद चूड़ियों के लिए, मुरादाबाद पीतल के बर्तन के लिए और टांडा विद्युत करघा के उत्पाद के लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य सही नहीं है, मतलब वो वहां पर नहीं है उस स्थान पर, जैसे समसपुर रायबरेली, नवाबगंज इलाहाबाद, बखीरा संत कबीर नगर या डी संडी हरदोई। जवाब दीजिएगा कौन सा सही से मैच नहीं है। And the correct answer will be Nawabganj. बिल्कुल सही जवाब है। जो नवाबगंज पंछी अभ्यारण्य है, वर्ल्ड लाइफ बर्ड सेंचुरी है, ये कहां पर है? उन्नाव जिले में है, उत्तर प्रदेश के उन्नाव में है, ना कि इलाहाबाद में। तो करेक्ट आंसर होगा नवाबगंज है उन्नाव में। समसपुर रायबरेली बिल्कुल सही है, बखीरा संत कबीर नगर सही है, संडी हरदोई बिल्कुल सही है, लेकिन नवाबगंज इलाहाबाद में नहीं है, नवाबगंज है उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस मंडल में प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया?
तो प्रथम समाजवादी अभिनव अभिनव विद्यालय जो है ये उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में खोला गया था। कहाँ पर? 23 अप्रैल 2016 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने इनका उद्घाटन किया था और इसी का नाम दिया था समाजवादी अभिनव विद्यालय, इलाहाबाद में खोला गया था। तो दोस्तों ये थे आज उत्तर प्रदेश से संबंधित कुछ क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आप चाहते हैं कि आपका उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान को इसी तरीके से कवर कराया जाए, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं अगर आपने मुझे दिसंबर तक फॉलो कर लिया इस सीरीज को तो उत्तर प्रदेश से पूछे जाने वाला एक भी सवाल आपके पेपर में आप गलत नहीं कर पाएंगे। इस तरीके से सवालों की प्रैक्टिस कराता रहूंगा। दूसरा, मैंने कुछ खेल और जो पुरस्कार है, पुरस्कार और सम्मान, उसकी कुछ वीडियो अवेलेबल कराई हैं जिसमें 2020 से अब तक दिए गए सारे पुरस्कार और सम्मान को कवर किया। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आज देख लीजिए, क्योंकि अभी बहुत कुछ आना बाकी है। ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, All India Students Community channel को आज ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि जब भी आप बेल आइकन दबाएंगे और मैं कोई वीडियो डालूंगा तो आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर मिलता रहेगा और आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye.